ये भारत जोड़ो यात्रा को बदनाम करने की साजिश है दलाल भाजपा की। ये झूठ जुमले और झूठों की और बे, बेमानों की सरकार है। इस सरकार को घुटने टेकने होंगे जब जनता हमारे साथ होगी। अगर सनातन को बचाना है तो भाजपा को भगाना पड़ेगा। इतना अपमान तो कांग्रेस बीजेपी किसी में नहीं हुआ जितना इन्होंने हमारे साथ कर दिया। उन्होंने कहा भाई ऐसा करने के लिए दलालो तुम कैसे अपने तरफ़ से बोल सकते हो? जब शंकराचार्य ने ये बात कही नहीं तो तुम्हारे मुँह में सवाल आया कैसे? मिश्रा की रामायण को मान लिया जहाँ पे लक्ष्मण जी वनवास नहीं गए थे भरत जी गए थे। पूछो मोटा भाई से तली पार से कि उसने कौन सी रामायण पढ़ी है और हमने कौन सी रामायण पढ़ी है। बेशर्मी कर रहे हैं दबंगई दिखा रहे हैं गुंडई कर रहे हैं वो अपने आप को तानाशाह साबित करने की ओर में लगे हुए हैं।
नमस्कार आदाब, आप देख रहे हैं पीआरबी और मैं हूं आपके साथ नसीमुद्दीन शेख।
नहीं तो मक्का मदीना जाए क्या smriti irani की तरह? पूछिए। smriti irani जो मदीने गई हैं वहाँ पे क्या करने गई? पूछिए उनसे क्यों क्या करने गई है वहाँ पर? क्यों जो इस हिजाब को लेकर आप बैन कर रहे थे वही हिजाब को आपने तुरंत शुरू कर वही हिजाब का चेहरा फ़ोटो खिंचा रहे हैं। तो भाजपा कहीं ना कहीं तुष्टिकरण की राजनीति नहीं खेल रही। यहाँ के मुसलमान कुछ अलग होते हैं वहाँ के मुसलमान अलग होते हैं। सवाल तो हम पूछेंगे ना।
विदेश
भारत जोड़ो यात्रा से डरती है भाजपा।
आपने कहा कि smriti irani मक्का मदीना की हो गई, एक विदेश नीति होती है फॉरेन पॉलिसी, उसके तहत तो भी वो जा सकती हैं।
वो विदेश नीति फॉरेन पॉलिसी है मदीने में नहीं होती है। पहली बात तो हम भी यूपीएससी साथ छात्र हैं वो एम्बेसी में होती है।
जी।
अब अगर आप इस तरह से खुलेआम मदीने वाले बच्चों के साथ फ़ोटो खिंचा रही हैं तो यहाँ के मुसलमानों को आप यहाँ की फ़ोटो खिंचाइए ना। यहाँ की फ़ोटो वर्ल्ड में जाए कि smriti irani कितना मुसलमानों को प्यार करती है वहाँ तो आप लड़ने लग जाती हैं।
सेंट्रल मिनिस्टर है वो,
सेंट्रल में तो क्या करें? पैर पकड़ने का तुम्हारे तलवा तो मतलब तुम पैर पकड़ के बैठे रहते हो तलवों पे।
माइनॉरिटी डिपार्टमेंट इसी के तहत वो विदेश गई होंगी।
तो क्या करें हम? तो हम क्या करें? आपने मुसलमानों से फ़ोटो खिंचवाई तो हम ये भी कहते कि आप बिरयानी भी खाएँगे फॉरेन मिनिस्टर हैं तो। बिरयानी भी खा सकती हैं। हो सकता है कि आप जो है आने वाले समय में जो है मुसलमानों को बगल में बैठाएँ तो कहीं ना कहीं भाजपा ने तुष्टिकरण की राजनीति खेली है और ये चल नहीं पाएगा। हिंदू नाराज़ हो रहा है, ज़्यादातर हिंदू नाराज़ हो रहा है तो मुसलमानों को लुभाने की साजिश है। लेकिन मैं मुसलमान भाइयों से कहूँगा कि इस चेहरे को भूलना मत, इस चेहरे ने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं आपकी माइक से और ग्राउंड पर। एक बार याद ज़रूर कर लेना। और मुसलमानों को ये चेहरा याद होगा, हमने बहुत लड़ाइयाँ लड़ी हैं। और कहीं ना कहीं यही बीजेपी सरकार के नमूने नमूनों ने किस तरह से लिंचिंग भी की है। तो भाजपा मुसलमान हिंदुओं से नाराज़ है, हिंदू से नाराज़ हो रहा है राम मंदिर को लेकर, इसलिए वो मुसलमानों का साथ लेना चाह रही है, इसलिए वो ये ड्रामे कर रही है। एक तरफ़ शंकराचार्य ने मुँह पे थूक दिया, नहीं आ रहे हैं, एक और भय भी है, मंदिर पूरा बना नहीं है। तो कई चीज़ें ऐसी हैं जो भाजपा को डराती हैं। और मुद्दा तो महंगाई भ्रष्टाचार का होगा ना, मुद्दा तो बेटी सुरक्षा का होगा ना, मुद्दा तो जब जब चुनाव नज़दीक आते हैं सेना पे हमला शुरू हो जाता है, ये भी एक सवाल है। और एक सवाल यह भी है कि जो बाबरी मस्जिद का ढांचा जहाँ पे था, मंदिर वहाँ नहीं बना बल्कि वहाँ से तीन किलोमीटर दूर बना है।
लोग कह तो ये सच है या आप अपने से कह रहे हैं?
ये ट्विटर पे एक ट्रेन चला है, ट्विटर की खांग खंगाला जाए। हम तो चारों शंकराचार्य से अपील ही कर सकते हैं कि वो वहाँ पे जाए और इन चीज़ को जांच पड़ताल करे कि मंदिर वहीं बनाया गया है या मंदिर उस जगह से अलग हटके बनाया गया है। एक ट्वीट चल रहा है, बाकायदा वहाँ का नक्शा है।
पंडित जी लोग कह रहे हैं सोश
बेवकूफ़ी मत किया करो, आगे सुना भी करो। डरने लग गए क्या, सबूत देने लग गए तो।
नहीं नहीं।
देखो ये है बाबरी मस्जिद,
अच्छा कैमरे में दिखाइए जरा।
ये है बाबरी मस्जिद, और यहाँ, यहाँ बाबरी मस्जिद से यहाँ मंदिर बनाया जा रहा है तीन किलोमीटर दूर। तो जो और ये पूरा इलाका है, तो जब मंदिर आपको यहीं बनाना था तो मस्जिद तोड़े क्यों? अब अगर मस्जिद तो फिर कोर्ट का फैसला था कि विवादित ढांचे जहाँ पे हटाकर वहाँ मंदिर बनाई जाए, मतलब कोर्ट का भी मान सम्मान आपने नहीं रखा। अब फिर जगह की लड़ाई थी, उसी जगह की लड़ाई थी, तो हम शंकराचार्य से अनुरोध भी करें कि एक बार जाइए आप देख के आइए कि मंदिर उसी जगह पे है या कहीं हटके है। अब सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध करते हैं कि सर्वे कराए कि मंदिर उसी जगह पे है या कहीं और है।
चौदह जनवरी को मणिपुर से राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा शुरू हो चुकी है। आज भारत जोड़ो न्याय यात्रा का दूसरा दिन है। मणिपुर से शुरू हो रही भारत जोड़ो न्याय यात्रा पर मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह ने कहा कि राहुल गांधी जब भी मणिपुर आते हैं कुछ ना कुछ बवाल हो जाता है।
मणिपुर में बवाल राहुल गांधी के जाने से नहीं हुआ, मणिपुर में बवाल चल रहा था तब राहुल गांधी वहां पहुंचे हैं। दूसरे महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता दूं, अगर कहा जाता तो बीरेन्द्र सिंह का वो बयान बीरेन्द्र सिंह को याद है कि ऐसे सौ लड़कियों को घुमाया गया है, एक की क्या बात करते हो? बवाल उससे मजा था। बयाल जब उस देश की बेटियों को नंग घुमाया गया था मणिपुर में, बवाल उससे मजा था। अब बीरेन्द्र सिंह क्या मुंह दिखाते हैं, खुद प्रधानमंत्री ने निंदा की है। ये भारत जोड़ो यात्रा को बदनाम करने की साजिश है दलाल भाजपा की, क्योंकि राम मंदिर में शंकराचार्य ने थूक दिया तो राम मंदिर का मुद्दा तो रहा नहीं है। अब राहुल गांधी की यात्रा को खराब कर दी जाए और राहुल गांधी सही डिसीजन, सही निर्णय लेकर इस वक्त जो जनता से मिलने का काम कर रहे हैं, ये भाजपा को खल रहा है। अभी तो ये शुरू हुआ है टीका टिप्पणी का, अभी तो बहुत सिलसिला चलेगा इन लोगों को झूठ बोलने का।
जी। पंडित जी लोग कह रहे हैं और सोशल मीडिया पे भी चल रहा है कि राहुल गांधी ने एक न्याय यात्रा यानी भारत जोड़ो यात्रा की तो वो तीन राज्य खो बैठे। अब भारत जोड़ो न्याय यात्रा से उनको क्या हासिल हो?
हम कोई राज्य नहीं खोए हैं, हमारी लड़ाई ईवीएम से लेकर वहाँ की जनता तक है। ये झूठ जुमले और झूठों की और बे, बेमानों की सरकार है और हम लगातार संघर्ष करेंगे। गांधी जी के पास कोई पद था क्या? नेहरू जी के पास पद था क्या जब वो लड़ाई लड़ रहे थे? तो तो हमें कोई सत्ता उत्ता नहीं, हम जनता की लड़ाई ऐसे भी लड़ सकते हैं और लड़ते रहेंगे।
नहीं पंडित जी तीनों विधान तीनों राज्य के जो विधानसभा चुनाव
देखिए तीनों विधानसभा में चुनाव तो आप भी जानते हो किसी को एक वोट भी नहीं मिला। दलाली मत करो बेशर्मो, तुम ही दलाल पत्रकार, तुम बे, बेशर्मी करने आते हो। खुद के विधायक का वोट नहीं मिल रहा है।
पंडित जी हम सवाल पूछ ले।
मैं खुद के तुम, तुम विधायक के चुनाव लड़ोगे तुमको तुम्हारा ही वोट नहीं मिलेगा क्या? धांधली बहुत हुई है।
तो इसका वजह इसकी वजह तो वही ईवीएम हो सकता है जो आप बता रहे हैं।
मैं क्या कह रहा हूँ, अभी तो ईवीएम का बहुत मामला हुआ, अभी तो बनारस में वीडियो में ईवीएम मिल रही है, कहीं भाजपा नेता गाड़ी, अभी अभी हाल ही का मामला, दो तीन दिन पहले का मामला है। तो जिस तरह से ईवीएम लगातार नुकसान कर रही है, लगातार चुनाव आयोग चुप है। इसे साफ जाहिर होता है कि हमारे कौन चुनाव जीत रहा है। और चुनाव जनता नहीं जीत रही, चुनाव ईवीएम जीत रहा है, चुनाव भाजपा जीत रही है।
जी, पहले खबर आई कि जो मणिपुर से राहुल गांधी को भारत जोड़ो न्याय यात्रा के लिए परमिशन नहीं मिल रही है, फिर मणिपुर सरकार ने एक हज़ार लोगों तक सीमित करके न्याय यात्रा की परमिशन दी, इस पर आप क्या कहेंगे? सिर्फ एक हज़ार लोगों को।
देखिए, डरती है वहाँ के लोग, लोकल लोग कहीं राहुल गांधी को सच्चाई ना बता दें और उनके लिए आफत ना हो जाए, इसलिए वो लोग डर रहे हैं। और उनका ये डर जो है, मणिपुर के लोग उनसे मिलना, लेकिन अभी अभी भी राहुल गांधी का जो दौरा गया था वहाँ भी उन्होंने देखा और सम, देखा कि वहाँ के लोगों ने उनसे किस तरह से मिला जुला की, तो कहीं ना कहीं डर है। और आने वाले समय भारत जोड़ो यात्रा थी, उसके बाद न्याय यात्रा थी, हम न्याय छीन लेंगे, मांगेंगे नहीं। अब आने वाले टाइम पे सरकार को घुटने टेकने होंगे जब जनता हमारे साथ होगी। हम चुनाव हारे हैं, जनता के दिलों से नहीं हारे हैं, ये लोग दिल हारे हैं, चुनाव जीते, अंतर इतना है।
आचार्य जी, मणिपुर से शुरू हो रही राहुल गांधी की भारत जोड़ो भारत जोड़ो न्याय यात्रा, आपको क्या लगता है कि इससे राहुल गांधी या कांग्रेस पार्टी को क्या लाभ होगा?
इससे लाभ जनता को होगा, जनता का दुख दर्द जनता का हम सुन लेंगे और कहीं ना कहीं इससे पार्टी को नई ऊर्जा मिलेगी और हम पूरी ताकत के साथ चुनाव लड़ेंगे 2024 का। ये यात्रा हमारे लिए संजीवनी होगी 2024 के में।
जी आचार्य जी, हिंदू धर्म में सबसे ऊंचा ओहदा, सबसे जो आ, सबसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता है वो शंकराचार्यों का माना जाता है, सबसे ऊंचा पद।
पद पद
तो modi जी ने चारों शंकराचार्यों का जो संदेश था कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा सही समय पे नहीं हो रही है, फिर modi जी ने इस चीज़ को इग्नोर किया, मतलब एक तरीके से नज़रअंदाज किया, फिर भी वो जो है 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे?
ये चुनावी सभा हो रही है, कोई प्राण प्रतिष्ठा मंदिर की नहीं हो रही है। शंकराचार्य हमारे आदरणीय हैं और कहीं ना कहीं पत्रकारों द्वारा उन पर आरोप लगवाया जाना कि पाँच लाख में भाजपा ने उन्हें खरीद लिया, वो तृप्त हो गए, इस तरह के तमाम उलूल जुलूल बयान शंकराचार्य के ऊपर दिए गए। हम आने वाले समय में यही कह पाएंगे कि अगर सनातन को बचाना है तो भाजपा को भगाना पड़ेगा। इतना अपमान तो कांग्रेस बीजेपी किसी में नहीं हुआ जितना इन्होंने हमारे साथ कर दिया।
तो ये प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही राम मंदिर की?
ये एक शो हो रहा है, चुनावी सभा हो रही है और कुछ नहीं हो रहा है। मैं कहता हूँ जितना अपमान आज तक किसी पार्टी ने हमारा नहीं किया होगा सनातन धर्म का, उतना भाजपा कर रही है। भाजपा राम के नियमों के विरुद्ध कार्य कर रही है, इसलिए शंकराचार्य ने बोला। शंकराचार्य का विरोध ना modi से, ना भाजपा से, ना मंदिर से है, वो सही तरीके से काम ना होने का विरोध कर रहे हैं, इसी का विरोध हम करते रहेंगे अंतिम सांस तक, चाहे हमें राम विरोधी कहा जाए। हम अपने शंकराचार्य के साथ हैं और अपने राम के आदर्शों पर चलना, चलने के लिए अगर हमें इस संसार में कुलद्रोही और देशद्रोही भी कहा जाएगा तो हमें सब्र है, पर हम राम विरोधी नहीं हो सकते, ना राम के आदर्शों को मार सकते।
बालयोगी जी, लोगों को निमंत्रण भेजे जा रहे हैं वीआईपीज को,
काय का निमंत्रण, काय का निमंत्रण, काय के बीबीआईपी, काय के वीआईपी, वहाँ पे सभी कुर्सियाँ एक लगाई जाएं और सभी को बराबर का दर्शन देने का अधिकार प्राप्त हो। ये मंदिर है, कोई मॉल नहीं है, वीवीआईपी गेस्ट अलग ही अलग, ये मंदिर है और आस्था का प्रतीक है। ये मजाक हो रहा है, इसी का विरोध शंकराचार्य लोग कर रहे हैं।
बालयोगी जी, अगर प्राण प्रतिष्ठा, राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा अगर नरेंद्र modi के हाथों ना होकर के शंकराचार्यों के हाथों होता, तब तब ये क्या होता? तब ये सही समय है कि नहीं है?
तो ये नहीं, तब भी ये सब वो करते ही ना। उन्होंने साफ ही कहा कि रामनवमी के दिन हम करते, हम इस दिन क्यों करते, हम रामनवमी के दिन करेंगे। उन्होंने पहले ही बोल दिया कि रामनवमी दिन शुभ है, तुम दलाल हो, तुम चाटुकारिता दिखाने, शंकराचार्य को गलत करने साबित करने के लिए यहाँ पे आए हो कि वो करते तो वो बाईस तारीख को कर देते। बेशर्मो दलालो, उन्होंने ही कहा है कि रामनवमी का दिन शुभ है और रामनवमी के दिन मंदिर पूरी बन जाएगी तब करो। तुम घुमाओ मत, घुमाओ मत यहाँ पर, मैं तुम्हारे मुकदमा करूंगा अगर तुमने हमारे शंकराचार्य के ऊपर एक रुपए का भी अगर बयान गलत दिया तो। शंकराचार्य ने ये कहा कि इस, इस फैसले पे कि भैया आप रामनवमी के दिन राम लला का प्राण प्रतिष्ठा कर सकती हैं। बाईस जनवरी को क्या था, क्या था बाईस जनवरी को? कुछ नहीं था पहले, तो आज क्यों बाईस जनवरी को इतना महत्व दिया जा रहा है? सवाल सिर्फ ये है।
पंडित पंडित जी, हम तो सिर्फ सवाल कर रहे हैं, आप मुकदमा देने की धमकी दे रहे हैं। हम तो सिर्फ सवाल कर रहे हैं।
मैं धमके सवाल तो यही है ना कि भाई जब शंकराचार्य ने खुद कह दिया कि रामनवमी शुभ दिन है, तो फिर दलाली वाला प्रश्न कैसे कर लिए कि बाईस तारीख को वो करते शुभ होता? उन्होंने कहा बाईस तारीख को करने के लिए दलालो, तुम कैसे अपने तरफ से बोल सकते हो? जब शंकराचार्य ने ये बात कही नहीं तो तुम्हारे मुंह में सवाल आया कैसे? तुम दलाल मीडिया समझ रखे हो क्या नेताओं की तरह उनको? शंकराचार्य 120 करोड़ हिंदुओं के आस्था का बहुत बड़ा पद है, ऐसे कोई नहीं वहां बैठ जाता। ये भद्राचार्य हो, बागेश्वर में शंकराचार्य नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूँ आने वाले समयों पर यह बात ध्यान दी जाएगी और रखा भी जाएगा और इतिहास याद रखेगा कि भाजपा ने किस तरह सनातन के नियमों को कुचला था।
पंडित जी, राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा मणिपुर से शुरू हो रही है, तो इस पर वहाँ के जो सरकार ने परमिशन तो दे दिया है और ये यात्रा सैकड़ों लोकसभा से होकर गुजरेगी। आपको क्या लगता है 2024 में राहुल गांधी या कांग्रेस को इससे कितना फायदा होगा?
हम अधिकतर सीटें जितनी भी लोकसभा जीतेगी हम अधिकतर सीटें जीतेंगे। एक मजबूत विपक्ष के रूप में नहीं, एक मजबूत सरकार बनाने की भूमिका में जाएंगे। और आने वाले समय में ये यात्रा का तो मैंने यात्रा हमारी संजीवनी होगी। हम अधिकतर राज्यों से, राज्य सरकार हो चाहे लोकसभा सीटें हो, वहाँ मजबूती से काम करेंगे और हम जीतेंगे। ये स-, ये जो रैली निकल रही इसी में संगठन हमारा पूरी तरह से एक्टिव होकर काम करेगा।
पंडित जी, आपसे आखिरी सवाल है, जो कहते हैं ये सोशल मीडिया पे ट्रेंड चलता है या फिर ऐसे ही लोग एक प्रमाण देने लगते हैं कि जब तक किसी मंदिर का शिखर ना बन जाए उसकी प्राण प्रतिष्ठा अधूरी है, क्या ये सत्य है या फिर एक ऐसे ही फर्जी चलता है
नहीं, सत्य है भाई, बिल्कुल सत्य है। शंकराचार्य ने ये बात कही है, लोगों ने नहीं, शंकराचार्य ने ये बात कही है।
कि जब तक शिखर ना बन जाए प्राण प्रतिष्ठा नहीं की जा सकती?
नहीं हो सकती। तो बस शंकराचार्य से ऊपर कौन?
इसका प्रमाण पंडित जी आप किसी अर्थ धर्मशास्त्र वगैरह से देना चाहें?
आप, आप अगर एक बात ध्यान है, जिन्होंने हमें राम के बारे में बताया, राम के आदर्शों के बारे में बताया, राम के पुरान पूरी व्यवस्था बताई, राम राज्य बताया, उन्हीं की बात हम नहीं मानेंगे तो क्या नरेंद्र modi को मान लें क्या? या अमित शाह के रामायण को मान ले, जहाँ पे लक्ष्मण जी वनवास नहीं गए थे, भरत जी गए थे। पूछो मोटा भाई से, तड़ी पार से, कि उसने कौन सी रामायण पढ़ी है और हमने कौन सी रामायण पढ़ी है। तो इसलिए समझिए, बूझिए, आने वाले दौर में भारत जोड़ो, भारत न्याय जोड़ो यात्रा है और ये जो और तमाम देश के मुद्दे हैं, ये भाजपा को खा डालेंगे, खत्म कर देंगे।
तो जान जानबूझ के नरेंद्र modi सही समय पे प्राण प्रतिष्ठा।
जानबूझ के नहीं, बेशर्मी कर रहे हैं, दबंगई दिखा रहे हैं, गुंडई कर रहे हैं, वो अपने आप को तानाशाह साबित करने की ओर में लगे हुए हैं। साफ सीधी बात है।
तो आप आपके अनुसार नरेंद्र modi सनातन धर्म का अपमान कर रहे हैं।
हमारे अनुसार भी और शंकराचार्य के अनुसार भी सभी धर्म, सभी लोग जो भी सनातन को मानते होंगे वो कोई भी कह देगा कि ये सही नहीं हो रहा है, बात खत्म।
जी। तो ये थे हमारे साथ बाल योगी आचार्य विजय शर्मा जी। राम मंदिर, राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा सहित जैसे तमाम मुद्दों पर इन्होंने अपनी राय रखी। खुलकर ये अपनी बात करने के लिए जाने जाते हैं, वो सोशल मीडिया पर अक्सर छाए रहते हैं। मेरे साथ आप देख रहे थे पीआरबी। आप वीडियो देखकर क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। धन्यवाद।